राम राजा सरकार के दो निवास हैं खास, दिवस ओरछा रहत है रैन ayodhya वास। जिस शहर के मंदिर के द्वार पर ये दोहा लिखा हुआ है, उस शहर का ayodhya से बहुत ही गहरा नाता है। उस शहर में आज भी श्री राम विराजमान है। ayodhya के इस शहर के राजा आज भी भगवान राम हैं। जी हाँ, इस शहर में आज भी राजा राम की हुकूमत चलती है। राजा राम ही न्याय करते हैं और उन्हीं को इस शहर के अधिकारी रिपोर्ट भी करते हैं। जी हाँ, जिस शहर का हम जिक्र कर रहे हैं उस शहर का ayodhya से बेहद खास नाता है। उस शहर में भगवान श्री राम की बाल लीलाओं की यादें हैं। उस शहर में चार पहर की आरती में राजसी वैभव के साथ सशस्त्र खड़े सिपाही भगवान श्री राम को सलामी देते हैं। इस शहर में लोगों की सांसों में बसते हैं श्री राम। राम नाम से सजा हुआ वो शहर है ओरछा। ayodhya और ओरछा का करीब 600 साल पुराना नाता है। कहा जाता है कि 16वीं शताब्दी में ओरछा के बुंदेला शासक मधुकर शाह की महारानी कुंवरी गणेश ayodhya से रामलला को ओरछा लाई थी। ओरछा के शासक मधुकर शाह कृष्ण भक्त थे और उनकी महारानी कुंवरी गणेश राम भक्त थी। एक बार मधुकर शाह ने रानी से वृंदावन चलने के लिए कहा। तब महारानी वृंदावन की जगह ayodhya जाने की बात कहने लगी। तब राजा ने रानी से कहा कि अगर तुम्हारे राम सच में हैं तो उन्हें ayodhya से ओरछा लेकर आओ। अपने आराध्य के लिए ऐसे शब्द सुनकर महारानी कुंवरी ayodhya रवाना हो गई। ayodhya में 21 दिन तपस्या के बाद जब श्री राम प्रकट नहीं हुए तो उन्होंने सरयू नदी में छलांग लगा दी। कहा जाता है कि महारानी की भक्ति को देखकर भगवान श्री नदी के जल में ही उनकी गोद में आ गए। इसके बाद महारानी जब भगवान श्री राम से ayodhya से ओरछा चलने का आग्रह किया तो उन्होंने 3 शर्तें रख दी। पहली शर्त थी, मैं यहाँ से जाकर जिस जगह बैठूंगा वहां से नहीं उठूंगा। दूसरी शर्त में ओरछा के राजा के रूप में विराजित होने की किसी दूसरे की सत्ता नहीं रहेगी। तो वहीं तीसरी शर्त में उन्होंने खुद को बाल रूप में पैदल एक मुख्य पुष्य नक्षत्र में साधु संतों के साथ ले जाने की बात कही। महारानी की सभी शर्तें मानने के बाद राम राजा ओरछा आ गए। तब से भगवान राम यहाँ राजा के रूप में विराजमान हैं। ओरछा का राम राजा मंदिर विश्व का एकमात्र अनूठा मंदिर है, जहां श्री राम को 4 बार की आरती में सशस्त्र सलामी गार्ड ऑफ ऑनर देते हैं, क्योंकि राम यहाँ पर राजा के रूप में विराजमान है। इतना ही नहीं, ओरछा नगर के परिसर में राम राजा के अलावा देश के किसी भी वीवीआईपी को गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया जाता, चाहे वो प्रधानमंत्री हो या राष्ट्रपति, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ राजा राम को ही गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाता है।
ओरछा को भले ही बुंदेलखंड का ayodhya कहा जाता हो, पर यहाँ की शांति, सद्भावना ये बताती है कि रामलला ayodhya में नहीं, ओरछा में भी विराजमान है। यहाँ सुबह होती है राम नाम से, शाम होती है राम नाम से।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए newsnasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.